मैं औफिस में काफी रंगीनतबीयत माना जाता था और खुशमिजाज भी। हर रोज किसी को सुनाने के लिए मेरे पास नया व मौलिक लतीफा तैयार रहता था। मैं हाजिरजवाब भी गजब का था। कोई गंदा सा जोक अपने साथियों को सुनाकर मैं इतनी बेशर्मी से आंख मारता और सारी बात इतनी गंभीरता से कहता कि हर कोई सच में मेरी बात मान लेता था। वैसे तो मेरी कहानी सब लोगों के सामने एक खुली किताब रही है। मैंने जिंदगी में जी भर कर ऐश की है। घर अच्छा था। मेरी बीवी भी कमाती थी। मैंने सब कुछ खायापीया, घूमाफिरा। इतनी सारी औरतों से यारी की, रोमांस भी किया। वह मजेदार जिंदगी जी कर मजा आ गया। मगर जनाब, असली बात तो यह है कि मैंने गफलत भरी जिंदगी जी है। कोई ऐसा काम नहीं किया कि जिसे याद करके दिल को कोई सुकून मिले। किसी ने मेरे अंदर की बात को कभी संजीदगी से नहीं लिया। सभी सोचते रहे कि यह आदमी कितना मिलनसार और खुशमिजाज है। चलो इसके पास चलते हैं। कुछ घड़ी बैठकर गप्पे मारते हैं। मैं उन्हें ऐसी बातें बताता जो असल में सच नहीं थी। कोरी कल्पनाएं थी। वे सुनकर खुश हो जाते, ठहाके मारकर हंसते। उनके जाने के बाद मैं उदास हो जाता। एक बलात्कार की सी स्थिति थी मेरे साथ। लगता था मानो इस बलात्कार को मैंने खुद ही अरेंज करवाया है। रोज रोज मैं अपने अंतर्मन के साथ बलात् ढोंग करता। यह आदत मुझे बचपन से ही थी। लोग बताते हैं कि मेरे पिताजी को भी यही सनक थी, हर एक बात को बढ़ा चढ़ा कर बताना। अगर उनके पास हजार रुपए होते तो वे लोगों को बताते कि उनके पास दस हजार रुपए हैं। मुझ में यह शेखी एक सनक की हद तक विकसित हो चुकी थी। अगर मैं कभी सच बोलता भी तो लोगों को यकीन न होता। इससे बहुत नुकसान उठाए हैं साहब मैंने। कई अधेड़ स्त्रियां तो मेरी अच्छी दोस्त बनी मगर मेरी हमउम्र जवान औरतें मुझसे परहेज करती। कॉलेज में मुझे अपनी उम्र से बड़ी स्त्रियां भाती थी जिन्हें हम दोस्त लोग आंटीज कहकर मजे लेते थे। एक दो तो मेरी चिकनी हंसोड़ बातों में आ भी गई थी। उनकी गहरी जिस्मानी अंतरंगता भी मिली मुझे। वे मेरी शेखी भरी बातें सुनकर प्रभावित हो जाती थी। मगर ज्यों-ज्यों मेरी शादी पुरानी हुई, मुझे कच्ची उम्र की जवान शोख लड़कियां अच्छी लगने लगी। मगर मेरी बढ़ती हुई उम्र, आगे निकलती हुई तोंद और पकते जा रहे बालों ने उन्हें हमेशा मुझसे दूर ही रखा। ऐसे में एक बार मुझे लगा कि मैं जिंदगी के सही अर्थ पा गया हूँ।
बात उन दिनों की है जब मैं अपने ऑफिस के स्टाफ ट्रेनिंग कॉलेज में प्रशिक्षण अधिकारी था। एक बैच में एक लड़की थी जो मेरी हंसोड़, लच्छेदार तथा चुटीली बातों में आ गई थी। वह थोड़ी सांवली थी मगर हम हिंदुस्तानी लोग गोरे रंग पर टूट कर पड़ते हैं। अब मैं सोचता हूँ कि मुझे उसका दिल दुखाना नहीं चाहिए था। हाँ, तो जनाब, vijaya, यही नाम था उसका। प्रशिक्षण पीरियड खत्म होने के बाद वह मुझसे मिलने मेरे सेक्शन में आई। वह 21 बरस की जवान लड़की थी और मैं 38 बरस का था। इतना अधेड़ तो न था मगर बाल ज़रूर पकने लगे थे मेरे और शरीर भी फूलने लगा था। सारा सेक्शन हैरान नज़रों से उसे देख रहा था। vijaya को मैंने साथ पड़ी कुर्सी पर बिठाया। औपचारिकतावश चाय मंगवाई। हमारे बीच उम्र का बहुत बड़ा फासला था। वह कमसिन थी, जवानी की दहलीज पर अभी उसने कदम रखा था मगर मैं उम्र की सीढ़ियाँ उतर रहा था। वह उस दिन मजाक के मूड में थी। मेरी नेमप्लेट देखकर बोली, सर, आपका नाम तो लड़कियों जैसा है। मैं असंयत हो गया, जवाब में कुछ नहीं सूझा। मैंने बस यही कहा, तुम्हारा नाम भी तो लड़कों जैसा है। वह हंस पड़ी। अपने सेक्शन वालों के सामने मुझे पहली बार बेहद झिझक महसूस हुई। इसलिए नहीं कि वह लड़की थी बल्कि इसलिए कि वह उम्र में मुझसे बहुत छोटी थी। मेरी बगल वाली सीट पर हमेशा एक औरत बैठी रहती थी क्योंकि मैं इस बात की कम ही परवाह करता था कि लोग क्या कहेंगे। लोग मुझे ठरकी कहते थे। यह बात मुझे पता थी। मेरी बगल में बैठने वाली तमाम औरतें लगभग संवेदनशून्य थी, जो चाहे घटिया बात उन्हें कह लो, हाथ वाथ लगा लो, कुछ बुरा नहीं मानती थी। कुछ तो कोई न कोई बहाना लगाकर मेरी बगल वाली सीट पर विराजमान होने के लिए लालायित रहती थी। हाँ, तो vijaya दूसरी बार आई, वह भी एक सप्ताह के अंदर। सेक्शन की बाकी औरतों को बहुत झुंझलाहट हुई। मन ही मन मैं खुश तो था मगर घबरा रहा था, डर रहा था। vijaya की गलती यही थी कि जब वह मुझसे मिली थी तो मैं काफ़ी उम्र जी चुका था। मैं चालीस की तरफ जा रहा था और वह बीस पार कर रही थी। उसकी बातें बेहद दिलचस्प होती थी। मैं साफ देख रहा था कि यह लड़की मेरे प्रति कितना गहरा मोह पाले बैठी है। एक जवान लड़की का साथ पाने की एक प्रकार की मेरी दिली इच्छा पूरी होने जा रही थी मगर मैं बेहद डर गया था, बुरी तरह हाँफ रहा था, घबरा रहा था कि कहीं कुछ हो न जाए या लोग क्या सोचेंगे। vijaya सांवली थी, उसका शरीर गोलमटोल और गुदाज था।
आंखें छोटी मगर बेहद कटीली और नशीली थी। चुस्त, आधुनिक कपड़े पहनती थी। विचारों से वह काफी बोल्ड और साहसी थी। एम ए इंग्लिश कर रही थी। साहित्य में काफी शौक रखती थी। मैंने भी बी ए ऑनर्स अंग्रेजी साहित्य के साथ किया था। इसलिए लॉरेंस, कीट्स, बैकन और हक्सले की बहुत सी बातें मुझे अभी तक याद थी। सो काफी देर तक हमारा वार्तालाप चलता। vijaya के साथ मेरी कैफियत उस बच्चे के समान थी जो नंगे हाथों से दहकता हुआ गरम अंगारा उठा ले। vijaya ने मेरे विश्वासों, मेरी मान्यताओं और मेरे विचारों को उलट-पलट कर रख दिया था, जैसे बरसात के बाद गलियों में बहने वाले पानी का पहला रेला अपने साथ तमाम बिखरे कागज, तिनके आदि बहा ले जाता है। वह एक पहाड़ी नदी की तरह पगली थी, आतुर थी। उसे बह निकलने की बहुत जल्दी थी। उसे कई रास्ते, कई मोड़ पार करने थे। मैं एक सपाट मैदानी नाला था। मैंने काफी कुछ देखा था। इसी झिझक के मारे मैंने कभी उसके सामने बाहर घूमने का प्रस्ताव नहीं रखा। vijaya ने कई बार कहा, सर चलिए कहीं चलते हैं, शिमला या मनाली, हिल स्टेशन पर मस्ती मारते हैं। चलो बाहर नहीं तो यहीं अपने शहर के लेक व रॉक गार्डन पर तो चलो। मगर मैं कोई न कोई बहाना लगाकर उसे टालता रहता। तीन से चार बार मैं उसके साथ शहर के आसपास गया भी, मगर कहीं उससे इत्मीनान से बात करने के लिए सुरक्षित जगह नजर नहीं आई। हर जगह मुझे कोई न कोई परिचित खड़ा नजर आया। उसके साथ चलकर मुझे लगा कि मैं फिर से जवान हो गया हूँ, मेरी उम्र कम हो गई है। फिर vijaya की उम्र देखकर मुझे यह बोध होता कि मैं ठीक नहीं कर रहा हूँ। अपराध बोध के बिना सच्चा प्यार क्यों नहीं होता? प्यार तो समाज की धारा के खिलाफ चलकर ही किया जा सकता है। मैं डर गया था लोगों से, समाज से, अपने आप से। कहीं फंस गया तो? हालांकि मैं vijaya के प्यार में फंसना चाहता था, मगर इतना गहरा फंसने का मेरा इरादा नहीं था। मैं तो बस उसे छू कर, महसूस करके देखना चाहता था। मगर vijaya तो दीवानगी की हद तक पागल थी। मैं उसकी कमसिन उम्र से डरकर अजीब परस्पर विरोधी फैसले करता था। कभी सोचता था कि आगे बढ़ूं तो कभी बिल्कुल पीछे हट जाने की ठान लेता था। उसे कहीं मिलने का समय देकर उससे मिलने नहीं जाता था। फिर मैंने vijaya के साथ एक रात किसी होटल में गुजारने की सोची।
मगर उससे पहले मैं उसके प्यार की परीक्षा लेना चाहता था कि क्या वह मेरे सामने समर्पण करेगी या वैसे ही कोरी भावुकता में बहकर वह ऐसी बातें करती है। अपने ऑफिस की कई औरतों के साथ मुझे उनके घर पर ही उनके साथ अंतरंग संबंध बना लेने में कोई दिक्कत पेश नहीं आई। मगर vijaya के केस में मुझे एक साल लग गया यह सब सोचने में कि शुरुआत कहाँ से करूँ। सच बात तो यह थी कि मैं उसके साथ सिर्फ प्यार का खेल ही खेलना चाहता था, मगर वह दीवानी लड़की अपनी जवानी के आवेगों को रोक नहीं पा रही थी। हर रोज मुझे यही लगता कि वह मेरे सम्मुख समर्पण करने के लिए बेकरार है। एक दिन जी कड़ा करके मैंने शिमला के ग्रैंड होटल में दो लोगों के लिए एक कमरे की बुकिंग करवा ही दी। वोल्वो बस से शिमला जाने का प्लान बन गया, मगर उस सुबह जिस दिन मुझे vijaya के साथ निकलना था उस दिन मेरे मन में पता नहीं कैसे नैतिकता की ओछी सनक सवार हो गई कि इस तरह तो मैं उसका भविष्य खराब कर दूँगा। vijaya बस स्टैंड से मोबाइल पर रिंग करती रही, मगर मैं मोबाइल बंद करके अपने रूम में सिरदर्द का बहाना करके पड़ा रहा। अब मेरी बात बहुत लंबी हो चली है। मैं अपनी बात यहीं खत्म करता हूँ कि एक मौका जब मैं सच में किसी को दिल की गहराइयों से प्रेम करने लगा था, मैंने जानबूझकर गंवा दिया। vijaya को अपमानित किया, उसे बुलाकर मिलने नहीं गया। वह मेरे पास आई तो मैं अधेड़ उम्र की सुरक्षित किस्म की खांटी व अधेड़ औरतों से बतियाने में मशगूल रहा। मैंने vijaya को भूल जाना चाहा। वह बार बार मेरे पास आई तो मैंने जी कड़ा करके उसकी उपेक्षा की, अपने आप को ऐसा दिखाया कि मैं ऑफिस के काम में बुरी तरह मसरूफ हूँ।